Hello everyone! तो जैसा कि DUJ 2020 की आंसर की भी आ चुकी और बच्चों को बहुत आउट हो रहे हैंगी कई questions के answers उनके match नहीं हो रहे हैं काफी सारे और बच्चे इस नंबर पर मुझे doubt भेज रहे हैं तो धीरे धीरे आप भी भेजते जाएए जिन भी answers में आपको doubt है मैं उन questions के आपको वीडियो बना के दे रहा हूँ कई questions तो बच्चों से खुदी हो गए और कईयों के answers में उन्हें doubt है तो मैं उन्हें बना के वीडियो तो दे रहा हूँ साथ साथ मैं उनको trick भी बता रहा हूँ क्योंकि DUJAT आपने ठीक at 12 के बाद DUJAT का exam दिया ये questions फिर से आपको graduation के बाद या CAT में काम आएंगे या SSE में काम आएंगे या banking में काम आएंगे या आने वाले time में CET का exam होगा उसमें काम आएंगे तो purpose ये भी है ठीक है जी आईए इस question की शुरुआत करते हैं तो ये हमारा profit loss chapter से जो discount और mark price वाला topic होता है वहां से ये question आया हुए DUJAT 2020 में और इसकी मैंने एक जबर्दस trick बता रखी है वो trick की गहराई जानने के लिए ये trick तो मैं आपको बता दूँगा लेकिन आपको पता भी तो होना चाहिए न वो trick बन कैसे रही है उस trick की गहराई जानने के लिए सबसे पहले इसी मैंने एक link दिया हुआ उस पे click कीजिए आपको trick की गहराई भी समझा जाएगी और आपको समझा जाएगा यार ये question तो 10 से 15 सेकिंड में इस भी हो सकता था अब वो trick क्या बता रखी है मैंने मैं यहाँ पे गहराई नहीं बता रहा है मैं आपको यहाँ पे सिरफ trick बता रहा हूँ गहराई देखनी है तो इसी वीडियो के description में link पे click करो मैंने special एक 20-25 मिनट का वीडियो बनाया हुआ वो आप देख लेना उससे आपको और ग्लाइटी हो जाएगी जब भी ऐसा question आएगा जिसमें CP यहीं की cost price और mark price का ratio हमें निकालना होगा ज़र ज़रूबत पड़ेगी हमें तो हमेशा याद रखना CP के सामने 100% minus discount percent आता है और mark price के सामने हमारा आता है 100% plus minus profit percent slash loss percent यह कैसे आया फिर से वही बात आपको link प्लिक करके वीडियो देख ले ना लेकिन exam में यह trick आपने लगानी है बड़ा logical मैंने बता रखा है कैसे बना यह अब exam में यह question आया तो straight forward आपकी ratio आगई क्या at what price should a shop keeper mark a radio that cost him rupees 1200 CP हमें actual में दे रखा है 1200 रुपए in order that he may offer a discount of 20% CP के सामने 100% minus 20% 80% यह हुआ ratio and still makes a profit of 25% और MP के सामने profit है तो add करना है 100% plus 25% 125% यह मैंने classes में कई बार बताया हुआ है percent से percent कट गया अब CP की value आपको दे रखी है CP की value दे रखी है rupees 1200 मतलब 80 unit आपको 1200 रुपिस दिया हुआ है तो 1 unit कितना हुआ आशाबाश 15 15, 8 जाई तो 120 होता है बस आपको क्या करना है इस 125 को 15 से multiply करना है 15, 55 हो गया 7 आगया 15, 2, 30 और 7, 37 हो गया 15, 3, 18 हो गया बस इस question का जो mark price है answer है 1875 है यानि की question पूछा न at what price should a shop की पर mark के radio mark price पूछा हुआ है वो answer 1875 था अब आप अपनी answer की में देखिए शायद यह answer नहीं दिया हुआ था ठीक है जी thank you very much आपको मैंने number बता दिया अगर आपको किसी भी question में doubt आ रहा है answer आपको सही नहीं लग रहा तो आप मुझे अपना doubt भे देजिए thank you okay bye bye take care all the best